नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Jansatya News पर। मैं हूं आपके साथ अनु सिंह। खबरों की शुरुआत करेंगे जहां केरल विमान हादसे को हुए अभी 24 घंटे भी नहीं हुए, जहां झारखंड में एक और बड़ा हादसा होते होते टल गया। हैरत की बात यह है कि एक ही प्लेन के साथ चार घंटे में दो बार हादसा हुआ। इस विमान में डेढ़ सौ से ज्यादा डेढ़ सौ के तकरीबन ही यात्री सवार थे। एयर एशिया के पायलट ने पहली बार सूझबूझ का परिचय देते हुए बर्ड हिट की आशंका को देखते हुए ब्रेक लगाकर विमान को सुरक्षित तरीके से रोक लिया। रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के निदेशक के मुताबिक मुंबई जाने वाले एयर एशिया के विमान पर एक सौ छिहत्तर यात्री और क्रू मेंबर सवार थे और सभी सुरक्षित हैं फिलहाल। उन्होंने विमान में किसी तरह की तकनीकी खराबी होने से इनकार करते हुए बताया कि पायलट को रनवे पर उड़ान पहले कुछ तकनीकी दिक्कतों का एहसास हुआ उड़ान के दौरान और इसके बाद विमान को उड़ान भरने से पहले ही रोक लिया गया। पहली बार हादसे से बचने के लिए एक से यहां तकरीबन एक से दो घंटे के बाद विमान ने दूसरी बार उड़ान भरी, लेकिन एक दफा पहले से बड़ा हादसा इंतजार कर रहा था। दोबारा उड़ान भरने के लिए रनवे पर कुछ ही दूर दौड़ने के क्रम में विमान के पहिए में चिंगारी निकलती देखी गई। जोर से धमाका हुआ। इसके बाद पायलट ने फौरन इमरजेंसी ब्रेक लगा दिए। वहीं विमान में चिंगारी निकलते हुए देख तत्काल दो दमकल के वाहन मौके पर पहुंचे। इससे पहले भी इसी प्लेन को तकनीकी गड़बड़ी या फिर बर्ड हिट की आशंका के मद्देनजर उड़ान भरने से पहले ही रोक दिया गया था। उधर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर करारा हमला बोला है। पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ सीमा पर जारी तनातनी के मुद्दे पर मोदी सरकार के खिलाफ लगातार आक्रामक रुख अपनाए हुए राहुल गांधी ने रक्षा मंत्रालय के एक हालिया दस्तावेज के हवाले से सवाल उठाए कि प्रधानमंत्री आखिर झूठ क्यों बोल रहे हैं। हालांकि अब उस दस्तावेज को रक्षा मंत्रालय की वेबसाइट से हटा लिया गया है। इसी के बाद राहुल गांधी ने सरकार पर व्यंग्यात्मक हमला किया है। राहुल गांधी ने ट्वीट Social Media पर किया और काफी वायरल भी अब ये हो चुका है। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि जब जब देश भावुक हुआ फाइलें गायब हुई, माल्या हो या राफेल, मोदी या फिर चौकसी, गुमशुदा लिस्ट में लेटेस्ट है चीनी अतिक्रमण वाले दस्तावेज। ये संयोग नहीं, मोदी सरकार का लोकतंत्र विरोधी प्रयोग है। दो दिन बाद ही रक्षा मंत्रालय की वेबसाइट से चीनी अतिक्रमण से जुड़े दस्तावेज को हटाए जाने पर राहुल गांधी ने एक और ट्वीट कर सीधे-सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तीखा हमला बोला। उन्होंने लिखा कि चीन के खिलाफ खड़े होने की बात तो भूल ही जाइए, भारत के प्रधानमंत्री में उनका नाम लेने तक की हिम्मत नहीं है। चीन के हमारे इलाके में होने को नकारने और वेबसाइट से डॉक्यूमेंट हटा लेने से तथ्य नहीं बदल जाएंगे।
उधर केंद्रीय कृषि मंत्री कैलाश चौधरी भी कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। कैलाश चौधरी ने इस बात की जानकारी खुद ट्विटर पर लोगों को दी है। उन्होंने लोगों से अनुरोध किया कि जो भी पिछले कुछ दिनों में मेरे संपर्क में आए हैं, कृपया अपनी जांच कराएं। आपको बता दें कि पिछले दो दिनों से चौधरी लगातार राजस्थान राजनीति का हॉटस्पॉट बने जैसलमेर के दौरे पर थे। अस्वस्थ होने के बाद उन्होंने अपनी जांच करवाई तो वे कोरोना वायरस संक्रमित पाए गए। इसके बाद उन्हें जोधपुर एम्स में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज जारी है। उन्होंने ट्वीट कर जानकारी देते हुए लिखा कि बीती रात शुरुआती लक्षण दिखने पर मेरे स्वास्थ्य परीक्षण के बाद रिपोर्ट में कोरोना वायरस संक्रमण की पुष्टि हुई है। उन्होंने आगे लिखा कि बीते कुछ दिन में मुझसे संपर्क में आए मेरे सभी मित्रगण अपने परिजन से दूरी बनाए रखें और अपने स्वास्थ्य का परीक्षण कराएं। सांस लेने में थोड़ी तकलीफ के साथ ही बुखार है। मैं अस्पताल के चिकित्सकों की देखरेख में स्वास्थ्य लाभ ले रहा हूं। उधर कश्मीर को लेकर दिए अपने आधारहीन बयानों पर पश्चाताप करने के एक ही दिन बाद मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद ने यू टर्न ले लिया है। शनिवार को कुआलालंपुर में कश्मीर को लेकर आयोजित एक समारोह में उन्होंने अपने पुराने बयान का समर्थन किया और कहा कि मैंने इस मुद्दे पर नुकसान पहुंचने की संभावना के बावजूद बोलने के लिए इसे चुना था। उनके इस गलत बयानी का पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने भी समर्थन करते हुए धन्यवाद कहा। उन्होंने पाकिस्तान द्वारा आयोजित कश्मीर विषय पर एक कार्यक्रम में कहा कि पिछले साल सितंबर में संयुक्त राष्ट्र महासभा के मेरे विवादास्पद मुद्दे पर भाषण के बाद से जो कुछ हुआ उसने केवल ये साबित करने के लिए काम किया है कि जो मैंने कहा था वो हल्का था और एक हद तक संयमित था। उन्होंने आगे कहा कि मैंने जो कुछ भी कहा उसके लिए मैं माफी नहीं मांगता। उन्होंने आगे कहा, हालांकि मुझे खेद है कि इससे भारत को हमारे पाम तेल निर्यात को प्रभावित किया गया भारत के द्वारा। महातिर ने आगे कहा कि मुझे नहीं पता कि इस तरह के अन्याय के खिलाफ बोलने के लिए बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है। अब मैं प्रधानमंत्री नहीं हूं, अब मैं कश्मीर मुद्दे पर बिना किसी बहिष्कार के डर के खुलकर बोल सकता हूं। मलेशिया के पूर्व पीएम महातिर मोहम्मद ने के इन आधारहीन बयानों पर पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने उनकी तारीफ की। उन्होंने कहा कि मैं महातिर मोहम्मद का कश्मीरियों का समर्थन करने और कश्मीर के दमन के खिलाफ बोलने के लिए धन्यवाद करता हूं। खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।